अस्सलामुअलैकुम बच्चों, आज चौदह जून है। बच्चों, पिछली क्लास में हमने मिट्टी का तेल पढ़ा था और आज हम उसी सबक को पूरा करेंगे जो कि पेज नंबर सैंतीस पर है। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं। जब पूरी तरह मेरी सफाई नहीं हो पाती तो मुझे लोग मिट्टी का तेल ही कहते हैं। तेल निकाले जाने के बाद मेरा जो मवाद बाकी रह जाता है वो काफ़ी गाढ़ा होता है। मेरी उस शक्ल को ग्रीस कहा जाता है। ग्रीस मशीनों के कुल पुर्ज़ों को चिकना रखने के काम आता है। इसके बाद भी जो मवाद बाकी रहता है उसे तारकोल कहते हैं। आप जिन साफ़ सुथरी और पुख्ता सड़कों पर पैदल चलते हैं या गाड़ियों में सफ़र करते हैं, उन पर तारकोल बिछा होता है। तारकोल को रेत और बजरी के साथ मिलाकर सड़कों की तामीर के काम में लाया जाता है। बच्चों, मिट्टी का तेल कहता है कि जब मुझे अच्छी तरह सफाई घरों में साफ़ नहीं किया जाता तो मुझे मिट्टी का तेल कहते हैं। क्या कहते हैं? मिट्टी का तेल कहते हैं। जब करते हैं तो तब मुझे पेट्रोल कहते हैं। और बच्चों, जब तेल निकाल लिया जाता है तो वहाँ जो गाढ़ा मवाद रह जाता है, हम उसे ग्रीस कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रीस कहते हैं। जो मशीनों, गाड़ियों के पुर्ज़ों को नरम रखता है। क्या करता है? नरम रखता है। और जो ग्रीस के बाद आखिर पर रह जाता है उसे तारकोल कहते हैं। बच्चों, क्या कहते हैं उसे? तारकोल कहते हैं। जो रेत और बजरी के साथ सड़कों पे बिछाया जाता है। क्या किया जाता है? बिछाया जाता है, जिस पर हम गाड़ियां भी चलाते हैं और ख़ुद भी चलते हैं। यूँ तो मेरे वजूद का कोई हिस्सा भी बेकार नहीं होता। लैंप और लालटेन से जल कर अंधेरे घर को रोशन करता हूँ। स्टोव भी मेरे दम से जलता है। मेरे बचे कच्चे मैल से मोमबत्तियाँ बनाई जाती हैं। इन ही बेशुमार फ़ायदों की वजह से मुझे सियाल सोना भी कहा जाता है।
और मिट्टी का तेल कहता है कि मेरे वजूद का कोई भी हिस्सा बेकार नहीं जाता है। हर हिस्से का कोई ना कोई फ़ायदा होता है। अगर लैंप और लालटेन में डालेंगे तो ख़ुद अंधेरे घर को रोशन कर देता हूँ। स्टोव भी मेरे दम से जलता है और मोमबत्तियाँ भी इसी के बची हुई मैल से बनती हैं। और इन ही वजहों से मिट्टी के तेल को सियाल सोना भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? सियाल सोना भी कहते हैं। तो बच्चों, सियाल कहते हैं बहती हुई चीज़ को। तो चलो बच्चों, देखा आपने तेल के कितने फ़ायदे होते हैं। तो चलो बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं अगली क्लास में।